हेलो दोस्तों, नमस्ते। आज हम देखेंगे resonating structure of the pyrimidine. तो चलिए देखते हैं कैसे रेजोनेंस शो करता है हमारे Pyrimidine की रिंग। देखिए, ये जो एक डबल बॉन्ड है जिसके अंदर क्या है, दो इलेक्ट्रॉन है, ये नाइट्रोजन अपनी तरफ खींच लेता है। तो आने वाले स्ट्रक्चर में देखिए नाइट्रोजन के यहाँ पर क्या होगा, दो इलेक्ट्रॉन यानी कि एक लोन पेयर होगा और उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा। और इस वाले कार्बन जो छः के यहाँ एक कार्बन है, इसके ऊपर कौन सा चार्ज आएगा दोस्तों, पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि क्या किया है, नाइट्रोजन ने इलेक्ट्रॉन लिया है इसलिए उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज। अभी ये क्या है, इस वाले कार्बन ने क्या किया है, इलेक्ट्रॉन यहाँ का जो होता, होता है वो छोड़ दिया है, क्या कर दिया है, डोनेट कर दिया है। जो डोनेट करता है उसके ऊपर पॉजिटिव, जो एक्सेप्ट करता है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा। उसके बाद में ये जो दो बॉन्ड है वो क्या है, होंगे, स्टेबल होंगे, हमने उनको कुछ नहीं किया। तो ये क्या हुआ, रेजोनेंस स्ट्रक्चर यहाँ पर हमारे Pyrimidine की रिंग ने यहाँ पर शो किया, यानी कि ये क्या हुआ, फर्स्ट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हुआ। उसके बाद में चलिए देखते क्या होता है। अभी अभी क्या करना है, देखिए इस वाले पॉजिटिव चार्ज, ये क्या है, पॉजि <coughs> सॉरी दोस्तों, ये क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। अभी क्या होगा, ये फोर और द फाइव के बीच में क्या है, एक डबल बॉन्ड है। ये, ये क्या होगा, ये क्या होगा, तो ये यहाँ पर रिप्लेस हो जाएगा, यानी कि ये आगे चला जाएगा, यानी कि यहाँ आ जाएगा फाइव और द छः के बीच में। तो आने वाले स्ट्रक्चर में क्या होगा, फाइव एंड द छः के इधर होगा। देखिए तो यहाँ पर जो पॉजिटिव चार्ज था वो अभी किसकी तरफ चला जाएगा, जो सबसे छोटा है। कौन छोटा है, देखिए six five four, five four and the five के बीच में था, अभी वो कहाँ है, फाइव एंड द सिक्स में आ गया। अभी देखिए छोटा कौन है, फोर छोटा है ना, तो फोर के ऊपर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। फाइव के ऊपर नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर क्या है, बॉन्ड ऑलरेडी शिफ्ट हो चुका है, तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया। उसके बाद में अभी देखते हैं क्या होता है। तो ए क्या होगा, ए बॉन्ड जो है वो क्या होगा, एज it is यहाँ पर स्टेबल होगा, और नाइट्रोजन के ऊपर ये क्या है, lone pair, A as it is हमने लिखा। ए हुआ हमारा सेकंड स्ट्रक्चर, ये क्या हुआ हमारा सेकंड स्ट्रक्चर हुआ। चलिए अभी देखते हैं, अभी देखो क्या होता है। ए जो बॉन्ड है थ्री एंड टू के बीच में, टू एंड थ्री के बीच में क्या है, बॉन्ड है, तो क्या होगा, हो जाएगा, ए बॉन्ड यहाँ पर डिस्प्लेस हो जाएगा, ए यहाँ पर चला आ जाएगा। फोर एंड द थ्री के बीच में कहाँ आ जाएगा, फोर एंड द थ्री के बीच में यहाँ पर ए बॉन्ड चला आ जाएगा। अभी पॉजिटिव चार्ज कहाँ पर आएगा, फोर थ्री टू में से जो सबसे छोटा है, तो टू क्या है, सबसे छोटा है, तो टू के ऊपर क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया, और ये बॉन्ड एज इट इज़ यहाँ पर होगा, और ये लोन पेयर और नेगेटिव चार्ज ये भी क्या हो गए, एज इट इज़ हो गए। तो चलिए अभी देखो क्या होता है।
ये टू है। ये नाइट्रोजन के पास क्या है, ऑलरेडी क्या है, एक लोन पेयर है। तो ये लोन पेयर क्या करेगा, इसको क्या करेगा, यहाँ पर डिस्प्लेस करेगा वन एंड द टू के बीच में। तो आने वाले स्ट्रक्चर में हमें यहाँ पर बॉन्ड देखने को मिलेगा। अभी देखो नाइट्रोजन ने क्या किया है, इसको डोनेट किया है, इसको क्या किया है, नाइट्रोजन ने डोनेट किया है। तो नाइट्रोजन के ऊपर अभी, अ, कौन सा भी चार्ज नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा, क्योंकि ऑलरेडी कौन सा था, माइनस था, ऑलरेडी कौन सा था, माइनस था। अभी इसने डोनेट किया तो उसके ऊपर पॉजिटिव आया, तो नेगेटिव एंड द पॉजिटिव क्या हो जाते हैं, न्यूट्रल हो जाते हैं। ये पहले लोन पेयर थे, ये सिर्फ, अ, नाइट्रोजन के ऊपर आएंगे। अभी फ़िलहाल कौन सा भी चार्ज यहाँ पर नहीं आएगा। और ये देखिए यहाँ पर जो बॉन्ड था वो एज इट इज़ हम लिखेंगे, और यहाँ पर भी एक बॉन्ड था वो भी एज इट इज़ लिखेंगे। तो हमें ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इसके आगे भी आप बना सकते हैं, यहाँ पर भी स्टॉप किया तो भी चलेगा। तो ये था दोस्तों resonating structure of the pyrimidine. I hope आपको समझ में आया होगा। कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए दोस्तों दिल से शुक्रिया, धन्यवाद एंड बाय बाय।